नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ सिर्फ astro tak पर, क्योंकि astro tak ही एक ऐसा चैनल है जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बना करके आपके जीवन को पॉजिटिव बनाता है। खास बात और विशेष बात, astro tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो शेयर करें। और अब आज का वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ का स्पेशल वास्तु विषय। सभी घरों में लेडीज जो हैं खाना बनाती हैं, तो आज हम आपको बताएँगे क्या लेडीज जिस दिशा में खाना बनाती हैं मुंह करके, क्या वहाँ वास्तु दोष होते हैं। तो आज का विशेष टॉपिक, घर की लेडीज किस दिशा में मुंह करके खाना बनाएँ तो मिटेंगे वास्तु दोष। जी हां, सिर्फ खाना बनाने से ही मिट सकते हैं वास्तु दोष। आइए जानते हैं कैसे। अगर आपके घर में पैसा नहीं टिकता है, अगर हमेशा अशांति बनी रहती है आपके घर में और घर में रहने वाले लोग अक्सर बीमार पड़ जाते हैं, तो इसकी एक खास वजह किचन का वास्तु दोष भी हो सकता है। किचन में गलत डायरेक्शन की ओर मुंह करके खाना बनाने से ऐसा अधिकतर होता देखा गया है। किसी गलत दिशा में मुंह करके खाना बनाना वास्तु के दृष्टिकोण से दूषित माना जाता है। किस दिशा में मुंह करके खाना बनाएँ ताकि आपके वास्तु दोष मिटेंगे और किस दिशा में मुंह रखकर खाना बनाने से क्या होता है, सबसे पहले ये जानते हैं। बात करते हैं उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन की। उत्तर दिशा की ओर मुंह करके खाना बनाने से बिजनेस में लगातार नुकसान होता है। दक्षिण दिशा में मुंह करके खाना बनाने से घर में लड़ाई झगड़े होते हैं। पश्चिम दिशा में मुंह करके खाना बनाने से स्किन और हड्डी से जुड़ी बीमारियाँ होती हैं। दक्षिण दिशा में मुंह करके खाना बनाने से घर की महिलाएँ लगातार बीमार पड़ती हैं। उत्तर पश्चिम दिशा में की ओर मुंह करके खाना बनाने से नेगेटिव शक्तियों का असर रहता है घर पे। और उत्तर पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके खाना बनाने से खर्चा बढ़ने लगता है और घर के सदस्य बीमार होते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं आगे आपको किस डायरेक्शन में मुंह करके खाना बनाना है और उसका क्या, आप कैसे उसको क्रियान्वित कर सकते हैं। पूर्व या दक्षिण पूर्व यानी कि ईस्ट या साउथ ईस्ट दिशा में मुंह करके भोजन नहीं बनाने से भगवान उस नैवेद्य को स्वीकार नहीं करते। कहने का अर्थ यह है कि अगर आपने ईस्ट या साउथ ईस्ट दिशा की तरफ मुंह करके खाना नहीं बनाया है तो शास्त्र ऐसा कहते हैं कि आपका लगाया हुआ भोग भगवान ग्रहण नहीं करेंगे। ऐसे भोजन को करने से मन में नकारात्मक विचार आते हैं। जो भोजन ईस्ट या साउथ ईस्ट दिशा में मुंह करके नहीं पकाया गया हो, उसको करने से मन में नेगेटिव थॉट्स आते हैं। हम मनुष्यों के गलत कामों में मन भटकता है, शॉर्टकट्स में मन भटकता है, किसी पराई पुरुष या स्त्री की तरफ मन भटकता है और गलत फैसले भी होने लगते हैं हमसे। लाइफ में हम अच्छे और बुरे का फर्क भूल जाते हैं। पूर्व या दक्षिण पूर्व दिशा में मुंह रखकर खाना बनाने से क्या होता है, आइए जानते हैं। साउथ या साउथ ईस्ट या ईस्ट डायरेक्शन में मुंह करके खाना बनाने से घर में शांति और सुख रहता है। उस घर में रहने वाले लोग कभी बीमार नहीं पड़ते या कम बीमार पड़ते हैं और ऐसे घर में लक्ष्मी का वास सदैव रहता है और सेविंग्स भी बढ़ती हैं, पैसा टिकने लगता है। किचन में पूर्व दिशा की दीवार में खिड़की होने से घर में काम करने वाली महिलाएं बीमार नहीं होती। इसलिए जो आपका किचन है उसकी ईस्टर्न साइड पे अगर खिड़कियां हैं तो आपके लिए बहुत शुभ है, महिलाएं स्त्रियां कभी बीमार नहीं पड़ेंगी। पूर्व दिशा की मुंह की ओर मुंह रखकर खाना बनाने से जो भोजन तैयार होता है, देवता उसका भोग लगाते हैं। वहीं दक्षिण, उत्तर और पश्चिम सहित अन्य दिशाओं में मुंह रखकर खाना बनाने से जो भोजन बनता है उस पर नकारात्मक शक्तियों का असर होता है। अब आइए जानते हैं ऐसा क्यों होता है, उसके पीछे क्या वास्तुकल रीजन है और उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा आज की वास्तु टिप। देखिए, हमारी जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उसको आग्नेय कोण कहा गया है, वहां अग्नि बसती है। साथ साथ के अंदर हमारी जो ईस्ट डायरेक्शन है वहां सूर्य बसते हैं। वो दिशा जो है आदित्य की दिशा है, सूर्य की दिशा है। और साउथ ईस्ट कोना जो है वो एग्जैक्टली आग्नेय कोण है, शुक्र की दिशा है। और साउथ कोना जो है वो मंगल की दिशा है। तो ईस्ट से लेकर साउथ तक का जो रीजन है, east, south east and south, ये सारा का सारा अग्नि पर आधारित क्षेत्र है, या अग्नि निवास करती है। और जो खाना पचता नहीं है, पकता नहीं है, वो कच्चा रह जाता है, अर्थहीन होता है। तो आप इतना समझिए कि जो अनकच्चा खाना है, कच्चा भोजन खाने से व्यक्ति बीमार पड़ जाता है। क्योंकि हमारे शरीर के अंदर भी एक अग्नि है जिसको हम कहते हैं जठर अग्नि। वो जठर अग्नि सही ढंग से काम नहीं कर पाती है, वो खाना अच्छी तरह से पच नहीं पाता है और वो खाना अर्थहीन हो जाता है। और अर्थहीन का मतलब श्रियाहीन हो जाता है, और श्रिया का मतलब होता है धन।
तो खाना जो हमको लगे, खाना जो पौष्टिक हो, जो रस का निर्माण करे, रक्त का निर्माण करे और हमारे शरीर को लगे, वो खाना हमेशा तीन डायरेक्शन में ही पकाया जा सकता है, east, south east and south. इसके अलावा जितनी भी डायरेक्शंस होती हैं वो खाना बनाने योग्य नहीं होती हैं। और इस दिशा में पकाया हुआ भोजन ना तो देवता ग्रहण करते हैं ना मनुष्य ग्रहण करते हैं। इसलिए घर की ये तीन डायरेक्शंस ही खाना बनाने के लिए ठीक रहेंगी। इन्हीं तीन डायरेक्शंस के अंदर अगर स्त्रियां खाना बनाएंगी तो उनका खाना बनाना सफल होगा, उनको स्वास्थ्य प्राप्त होगा और पूरे घर को स्वास्थ्य प्राप्त होगा। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। आज के लिए बस इतना ही है। कल वास्तु की बात कमल नंदलाल के साथ में आपसे एक नए विषय को लेकर चर्चा होगी। तब तक अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को इजाजत दीजिए। नमस्कार।